Hello friends, Shiksha with Shalini में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग जो टॉपिक पढ़ रहे थे वो पढ़ रहे थे हम अवतल दर्पण। उसका लास्ट का वीडियो हमारा थोड़ा सा रह गया था पीछे, तो उसमें एक केस और बचा हुआ था हमारा लास्ट में। वो आज हम वो केस देखेंगे, साथ में देखेंगे अवतल दर्पण के क्या उपयोग हैं, साथ में उत्तल दर्पण कैसे बिंब बनाता है और उत्तल दर्पण के क्या उपयोग हैं। तो आप देखिएगा और प्रैक्टिस कीजिएगा साथ में बनाने की, तो आपको अच्छे से हो पाएगा, क्योंकि सिर्फ देखने से नहीं हो पाएगा, आपको हाथ से उसको पेंसिल से प्रैक्टिस करना होगा। ठीक है, तो हमारा जो आखिरी वाला केस था वो हमारा आखिरी वाला केस ये था कि जबकि हमने वस्तु को जबकि हमने वस्तु को फोकस और पोल के बीच में रखा हुआ है, ठीक है, वस्तु को फोकस और पोल के बीच में रखा हुआ है, तो देखिए कैसे प्रतिबिंब बनेगा। जैसे कि मान लो ये रहा हमारा दर्पण और ये रहा हमारा अक्ष, ठीक है, यहाँ पे हमने सी बनाया हुआ है और ये हमने एफ बनाया हुआ है, ठीक है। एफ पे हमने किसी वस्तु को रख दिया, ये लीजिए, यहाँ से जब प्रकाश की किरण सीधी जाएगी समांतर, ये नहीं बनाना हमको एफ वाला, हमको बनाना है एफ और पी के बीच में, तो हम वस्तु को यहाँ रखेंगे, ये लो, ठीक है। जब वस्तु को एफ पर रखा तो ये किरण किधर जाएगी, तो ये किरण को हम क्या करते हैं कि चूंकि हमने समांतर लेके आए हैं तो ये किरण हमारी जानी कहाँ से चाहिए, फोकस से जानी चाहिए, यानी कि ये किरण हमारी जाएगी इस दिशा में, ये, ठीक है, दिख पा रहा है, ये हमारी किरण जाएगी इस दिशा में। जब इसको हम यहाँ से निकालेंगे, कहाँ से, ध्रुव पर गिराएंगे, तो ये बराबर कोण के साथ में निकल जाएगी। अब देखिए इसमें क्या हुआ कि ये किरणें आपस में एक दूसरे से दूर होती जा रही हैं। आप ये देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे ये गैप लगभग चार का है और ये देखिए यहाँ पे आप इससे क्लियरली देख पाएंगे कि यहाँ पे ये गैप बढ़ते जा रहा है, ये बढ़ते जा रहा है। तो प्रतिच्छेदी रेखाएं जो हम मैथ्स में पढ़ते हैं ये वास्तव में तो नहीं मिलेंगी, क्योंकि अगर ये मान लो सब मैं सेटअप हटा दूं, केवल इन दो रेखाओं को रखूं, तो ये कहाँ जाके मिलेंगी, ये कुछ इस तरीके से पीछे जाके मिलेंगी, ये देखिए, ठीक है। तो ये क्या हुआ, फिर से देख लीजिए फटाफट। माना कि हमने वस्तु को यहाँ रखा, जब ये प्रकाश की किरण सीधी जाती है जो कि अक्ष के मुख्य अक्ष के समांतर है, तो ये फोकस से जाएगी। इसके रूल वापस से याद दिला दूं कि इससे पहले वाली वीडियो में इसके रूल्स हैं, तो आप वो देखें। तो यहाँ से सीधा जाएगी, वापस आने पे ये इस तरीके से चली जाएगी। जब ये पोल से जाएगी तो ये बराबर कोण से मुड़ जाएगी। ये किरणें चूंकि एक दूसरे से बहुत दूर जा रही हैं तो कभी भी ये मिलेंगी नहीं, लेकिन हाँ हमें ऐसा लगेगा कि काश अगर ये पीछे चली जाती तो ये पीछे जाके मिल सकती थी। तो ये पीछे जाके अगर हम इनको मिला दें तो ये प्रतिबिंब ऐसा बनेगा। अब मुझे बताइए कि दर्पण के पीछे की तरफ मिल रही हैं उस तरफ में, तो इसे हम क्या कहते हैं, हम इसे कहते हैं आभासी।
अगर हमने वस्तु को ऐसे रखा हुआ है, ये देखिए पेन का टिप ऊपर की तरफ है, अगर वस्तु को ऐसे रखा हुआ है और इमेज भी ऐसे ही बन रही है तो इसे हम क्या कहेंगे, सीधा, क्योंकि जब ऐसे रखा होता है और इमेज ऐसे बनती है तो उसे उल्टा कहा जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका सीधा। क्या ये वस्तु से छोटा है, बड़ा है, कैसा है, यानी कि वस्तु से बड़ा है। ये आखिरी केस है स्पेशल वाला जिसे हमने टेबल में नहीं बनाया था। ठीक है, तो ये तो हो जाता है आपका अवतल दर्पण से सारे प्रतिबिंब कैसे बनाए जाते हैं। अब हम ये देखते हैं कि इसका उपयोग क्या है। वैसे मैं आपको एक बार तो बता देती हूँ कि इसके उपयोग क्या है, लेकिन इसके बाकी के सारे उपयोग मैं उत्तल से एक बार फिर से तुलना करके बताऊंगी आपको। तो इसका उपयोग कहाँ कहाँ पर किया जाता है, चूंकि इसमें सीधा प्रतिबिंब और बड़ा बन रहा है तो हम हर ऐसी जगह पर जहाँ पर हमें किसी छोटी चीज़ को बड़ा करके देखना है वहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है। कैसे, देखिए जो डॉक्टर होते हैं तो डॉक्टर जब दांत का इलाज करते हैं तो उनको ये दांत थोड़ा बड़ा करके देखना होता है, तो इस समय में ये इस दर्पण का उपयोग करते हैं। यानी ये किस किस के पास मिलेगा हमको, ये दंत चिकित्सक, दंत चिकित्सक, ये दंत चिकित्सक के पास हमें मिल जाएगा। इसके अलावा ये हमें कहाँ मिलेगा, जो होटल्स वगैरह होती हैं या सलून्स वगैरह होते हैं वहाँ पर ये जो शेविंग वाला दर्पण होता है तो ये शेविंग वाले दर्पण में भी यूज़ किया जाता है। तो उससे क्या होता है, हमारे शेविंग के बाल थोड़े बड़े-बड़े दिखाई देते हैं और उससे हम क्लियरली, जो लोग शेविंग करते हैं वो लोग क्लियरली वहाँ से शेविंग कर सकते हैं और अच्छी तरह से किया जा सकता है। ठीक है, इसका उपयोग और कहाँ पे किया जाता है, इसका उपयोग किया जाता है परावर्तक टेलीस्कोप। देखिए जो टेलीस्कोप होते हैं दूरदर्शी होते हैं, दूरदर्शी होते हैं वो कई प्रकार, दो प्रकार के होते हैं, परावर्तक भी होते हैं और अपवर्तक भी होते हैं। रिफ्लेक्ट, रिफ्लेक्टिव और रिफ्रैक्टिव टेलीस्कोप्स दो प्रकार के होते हैं। तो ये परावर्तक में दर्पण लगा होता है और जो अपवर्तक वाले होते हैं उसमें लेंस लगा होता है। तो आप ये याद कर लीजिए क्योंकि जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम है ना उनमें ज़्यादातर पूछा जाता है माइक्रोस्कोप में क्या होता है, टेलीस्कोप में क्या होता है। तो जैसे जैसे आएंगे मैं सारे बता दूंगी। फिलहाल हमारा अवतल दर्पण हुआ है तो अवतल दर्पण में परावर्तक टेलीस्कोप में इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा एक उपयोग और किया जाता है जो भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है कि एक कार है तो कार में कहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है। कोई भी कार, ट्रक वगैरह कुछ भी हो सकता है व्हीकल, तो उस व्हीकल में कहाँ पे यूज़ किया जाता है, जो आगे हेडलाइट होती है तो हेडलाइट में उसका उपयोग किया जाता है। चूंकि हमने देखा ये प्रतिबिंब को बड़ा कर रहा है तो क्या करते हैं कि हेडलाइट जो होती है ना उसका बल्ब छोटा सा होता है तो उससे जो रोशनी निकलती है वो बड़ी हो जाती है और बड़ी होकर वो दूर तक रोशनी जा सकती है, तो उस प्रकार से उसका उपयोग वहाँ पर किया जाता है।
ठीक है, यानी कि जैसे वो प्रकाश, जैसे हेडलाइट क्या होती है, बल्ब यहाँ होता है और जो पीछे एक कांच जैसा लगा रहता है इस तरीके से, ठीक है, तो ये लगा रहता है और आगे क्या रहता है, एक इस प्रकार से कांच लगा रहता है इसकी सुरक्षा के लिए, ठीक है। तो यहाँ से जब लाइट निकलती है तो वो पूरे में रोशनी फैल जाती है। तो इस प्रकार से यहाँ पर अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। तो ये तो थे अवतल दर्पण के उपयोग। जहाँ पर भी चीज़ों को बड़ा करके देखना है, अगेन इसको भी हम कैसे याद रखेंगे, नाम से। जैसे हमने देखा था कि नाम बड़ा है, अ व त ल, नाम बड़ा है तो इसकी टेबल भी बड़ी बनी और इससे जो प्रतिबिंब बनता है वो बड़ा प्रतिबिंब बनता है। अभी हम बार बार क्यों बोल रही हूँ बड़ा, आप देखिए आगे कैसे काम आएगा। इससे कैसा प्रतिबिंब बना, बड़ा। मैं वो जो उल्टे बन रहे थे उनकी बात नहीं कर रही हूँ, जो सीधा बना लास्ट वाला केस उसकी बात कर रही हूँ, क्योंकि जो वो वाले थे ना जो हमने पहले टेबल में देखे थे वो तो सारे यूनिक हैं, वो अलग हैं, वो किसी और में मिलेंगे ही नहीं। जो उल्टा और वास्तविक बनते हैं वो कहीं नहीं मिलेंगे। तो उल्टा और वास्तविक आपको यहाँ अवतल दर्पण में मिले तो वो तो अपने आप याद हो जाएंगे। बाकी सीधा वाला जो है ना वो उत्तल में भी होता है, अवतल में भी होता है। ये तुलनात्मक रूप से हम एक बार फिर से बाद में देख लेंगे। आप अभी कंफ्यूज मत होइए, इतना जितना बताया उतना याद रखिए। बस इतना याद रखिए, जहाँ बड़ी चीज़ें देखनी है बड़े नाम के साथ अवतल दर्पण से देखी जा सकती हैं, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ते हैं उत्तल दर्पण। तो मैं यहाँ पे फॉर नॉलेज के लिए बस एक बार अवतल दर्पण भी साथ में लिख रही हूँ, जिसमें हमने कौन सा वाला केस, जबकि हमने F और P के बीच में किसी F या O भी लिख सकते हैं, F और P के बीच में वस्तु को रखा तो हमने क्या देखा था, सीधा बना था, बड़ा बना था और आभासी बना था, ठीक है। ये तीनों यहाँ लिखे रहने दो। अब देखते हैं हम उत्तल दर्पण। इससे ऊपर की टेबल पिछले वीडियो में है। उत्तल दर्पण में सिर्फ दो ही केस होते हैं। मैंने क्या बोला था, छोटा नाम छोटी टेबल, बड़ा नाम था तो बड़ी टेबल बनाई थी। इसमें हमने उसमें पांच और एक छः कॉलम बनाए थे। पांच कॉलम लास्ट वीडियो में, छठा कॉलम इस वीडियो में। यहाँ पे केवल हम दो ही कॉलम बनाएंगे, ठीक है। वो दो कॉलम कौन कौन से हैं, एक तो हम रखेंगे F पर और एक रखेंगे F से परे। F भी क्यों लेते हैं, P तक ले लेते हैं। एक तो रखेंगे P से F के बीच में, नहीं जी बुक में दे रखा है, एक रखेंगे आप अनंत पे और एक रखेंगे अनंत से P के बीच में कहीं भी, ठीक है, ऐसे कर लीजिए। तो जब अनंत पे रखते हैं तो पहली बार क्या हुआ था, पहले भी फोकस पे बना था, इस बार भी फोकस पे बन गया, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे जब हम रखेंगे तो रखेंगे दर्पण के पीछे ध्रुव व फोकस के बीच, ध्रुव व फोकस के बीच, ठीक है। ये मैं अब याद करवा दूंगी आपको, इसकी परवाह ना करें। यहाँ पे सीधा बना था, ये भी सीधा बनेगा, उस टेबल में अवतल उल्टा बना था, ठीक है। यहाँ पे भी सीधा है, यहाँ पे भी सीधा है, यहाँ आभासी है, यहाँ भी आभासी है, यहाँ पे सीधा आभासी है और बड़ा है ना, यहाँ छोटा होगा।
ठीक है, और मैं आपको अगर पुरानी टेबल भी याद करवा दूं साथ में, एक बार देख ही लें ताकि सारे तुलनात्मक रूप से देखोगे तो याद रहेगा। पुरानी वाली सारी जो टेबल थी ना, उसमें स्थितियां तो आपको याद थी, वहां पे हमारा सीधा होता था ना, तो वहां पे हमारा उल्टा होता था, आभासी के बजाय वास्तविक होता था, और सिचुएशन बदलती रहती थी, छोटा भी बड़ा हो, छोटा भी हो सकता था और बड़ा भी हो सकता था। तो इस प्रकार से हमारी ये टेबल तैयार हो जाती है। फिलहाल हमें इससे कोई काम नहीं है और ये ऊपर वाले से काम नहीं है। ऊपर वाले से इतना काम है सिर्फ कि सीधा, आभासी और बड़ा और छोटा। तो यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाती है, सीधा आभासी सेम है, बड़ा छोटा, तो ये थोड़ा याद रखिएगा, छोटे नाम के साथ छोटा, बड़े नाम के साथ में बड़ा। मैं ये रब कर देती हूँ, चित्र बना के देखते हैं। देखिए उत्तल दर्पण हमने ऐसे बनाया था, इस बार आप कैसे बनाएंगे इसको, प्रकार को उस तरफ से खोलेंगे इस तरीके से, ठीक है। जब उधर से खोलेंगे तो फिर फोकस किस तरफ जाएगा आपका, सी भी इधर जाएगा और एफ भी इधर जाएगा, ठीक है, क्योंकि आपने खोला किस तरफ से है, उस तरफ से। लेकिन हमें जरूरत पड़ेगी तो हम क्या करते हैं, एक इधर भी बना लेते हैं, क्योंकि थोड़ा हमें आइडिया लगता रहेगा कि हम क्या करने वाले हैं, ठीक है। अब हमने क्या करना है, वस्तु को कहाँ रखना है। हमारे पास दो ही केस थे, एक तो आपको अनंत पर रखना है। जब आप अनंत पर रखते हो तो हमेशा किरणें कैसी लेके आते हो, बिल्कुल सीधी, आप इनको कहीं से तोड़ मोड़ के नहीं लेके आते हो, ठीक है। पहले वाले फिगर में ऐसे ही लाए थे और लास्ट वाले में ऐसे ही ला रहे हैं। अनंत से लाएंगे तो दोनों सीधे आ गए। जब ये दोनों सीधे आ गए तो ये कैसे जाएंगे, ये जाएंगे फोकस से। फोकस है कहाँ पे, फोकस है यहाँ पर, ठीक है। फोकस कहाँ है, वहां पर। चूंकि फोकस यहाँ पे है और किरणें यहाँ नहीं जा सकती, क्यों नहीं जा सकती, क्योंकि ये दर्पण के पीछे है और दर्पण पे तो हमने पॉलिश कर रखी है। कहाँ पर पॉलिश कर रखी है, यहाँ पर पूरे में, ठीक है। तो जब यहाँ पर पॉलिश कर रखी है तो क्या किरण इसको पार करके उस पार जा सकती है? जैसे ये दर्पण है और मेरी प्रकाश की किरण यहाँ से आ रही है तो क्या पीछे निकल सकती है? नहीं निकल सकती, पॉलिश की हुई है। तो हमने क्या किया, यहाँ पर पॉलिश की है तो किरण यहाँ से नहीं निकलेगी, लेकिन हमें ऐसा लगेगा कि वो पीछे से जा रही है। जब भी फोकस दूसरी तरफ है वो जाएगी नहीं, पर हमें ऐसा महसूस करवाएगी कि वो फोकस से जा रही है। तो हम क्या करें, इसी के रास्ते को फॉलो कर लेते हैं। ये लो, अब अगर हमने इसी को पीछे बढ़ाया तो हमें क्या लगा कि ये फोकस से जा रही है। सेम इसके साथ होगा कि ये भी फोकस से जाएगी तो नहीं, अनंत से आ रही है तो फोकस से जाना चाहिए, या सीधा आ रही है तो फोकस से जाना चाहिए। तो फोकस से नहीं जाएगी तो ये क्या करेगी, फोकस से जाते हुए महसूस होगी, ठीक है। अब ये दोनों किरणें एक्चुअल में तो यही है ना, पीछे वाली तो है नहीं, एक्चुअल में ये किरणें एक दूसरे से दूर जा रही हैं। तो हमने अभी थोड़ी देर पहले भी एक और फिगर बनाया था, उसमें भी दोनों किरणें एक दूसरे से दूर जा रही थी। जब दो किरणें एक दूसरे से दूर जाती हैं और वो ज़िंदगी में कभी भी नहीं मिल रही होती हैं, पर वो हमें ऐसा आभास दिलाती हैं कि वो यहाँ पर मिल सकती थी अगर इस पर पॉलिश नहीं होती तो।
तो ठीक है, वो यहाँ मिल सकती थी, तो हमने मान लिया कि वो यहीं मिलती हैं। ठीक है, यहाँ मिलती हैं तो हो गया ना हमारा कि हमने वस्तु को कहाँ रखा, अनंत पर। चित्र बना हमारा फोकस पर, क्योंकि किरणें कहाँ मिल रही हैं, फोकस पर। कैसा बना, छोटा, जी हाँ, क्योंकि अनंत से आ रही थी इतनी दूर, इतनी दूर किरणें, यानी हमारी वस्तु हो सकती थी इतनी बड़ी, और वो आके सारी की सारी किरणें यहाँ मिल गई। ठीक है, तो हमारा कैसा फिगर बना, छोटा। चूंकि दर्पण के पीछे बना है, क्या वास्तव में ये किरणें मिली, नहीं मिली, तो हमें ऐसा लगा, लगा तो फिर लगा दिया, आभासी हो गया। ठीक है, छोटा हो गया, आभासी हो गया। और, और क्या देखना होता है, उल्टा सीधा, सीधा होता है, ये हम यहाँ पे डिफाइन नहीं कर सकते जैसे हमने पहले फिगर में डिफाइन नहीं किया था। ठीक है, होता सीधा ही है। अब दूसरा, इन्होंने बोला अनंत पर मत रखो, इसके अलावा कहीं भी रख दो। ठीक है भाई, कहीं भी रख देंगे। अभी ये हमारा एफ है, इसको लिखने की जरूरत नहीं चल रही है। ठीक है, हमने कहीं भी रख दिया, कहीं पे मतलब यहाँ रख दूं, ये लीजिए, ये रख दिया। ये रखा तो प्रकाश की किरण सीधी गई, सीधी गई तो इसका मन क्या था कि काश मैं फोकस से जाऊं, ये लो, लेकिन फोकस से जा नहीं सकती, टकरा के उसे वापस लौटना पड़ेगा। ये हमारी वस्तु है, ये हमारी आने वाली किरण है, आपतित किरण गई, इसे जाना था फोकस से, लेकिन ये चली गई इस तरफ, क्यों, जा तो फोकस की दिशा में ही रही है, चली गई। अब क्या हुआ, दूसरी किरण हम कहाँ से डालेंगे, चलिए आपको इमेजिनरी का चक्कर ही नहीं पड़ेगा, यहाँ से डाल देते हैं पोल से। ये आई और ये लौट गई, जितने कोण पर आएगी उतने कोण पर जाएगी। ठीक है, तो ये हमारे लिए आसान हो गया, अब हमें ऐसा लगा ही नहीं कि, तो हम क्या करें, चूंकि ये किरण यहाँ है और पहली वाली किरण कहाँ है, ये रही, ये जा रही है, ये वापस लौट रही है, तो एक ये है और दूसरी ये है। क्या ये दोनों मिलेंगी कभी भी? एक दूसरे से दूर जा रही हैं, ये दोनों किरण एक दूसरे से दूर जा रही हैं, कभी नहीं मिलेंगी। तो क्या हम इनको मिलाने की कोशिश करें, ये तो इसको हम पीछे बढ़ा देते हैं, बढ़ा दिया तो ये मिल गई यहाँ पर। देखिए आप इसको थोड़ा ध्यान से देखिए, ये एक ये रही, ये सब इमेजिन है पीछे, क्योंकि पीछे जा नहीं सकती ना, तो ये हमें मिलते हुए कहाँ प्रतीत हुई, इस डॉट पे। तो अब आप खुद बताइए, हमने ऐसे रखी थी और फिगर भी ऊपर ही मिला है, यानी कि सीधा मिला है। वस्तु इतनी बड़ी थी मार्कर के जितनी, ये मार्कर से आधा है, छोटा, तो ये छोटा हो गया। ये दर्पण के उस तरफ में है तो फिर ये, सॉरी आभासी ही था, आभासी ही था। लेकिन पहली वाली फिगर हमें फोकस पे मिल रही थी, अब फोकस और पोल के, ये पोल है ना, फोकस और पोल के बीच में, तो आप इधर कहीं भी रखिए आपको इन दोनों के बीच में ही मिलेगा। यानी कि अब हमें जो आंसर मिलेगा वो पोल और फोकस के बीच में मिलेगा, और वस्तु को हमने रखा था पोल और अनंत के बीच में, क्योंकि पोल ये रहा और अनंत, अनंत कहीं भी हो सकता है, अनंत के बीच में कहीं भी रख लीजिए। इसमें ऐसा नहीं है कि आप यहाँ रखें, यहाँ रखें, यहाँ रखें, यहाँ रखें, कहीं भी रख लीजिए। तो आपने इन दोनों के बीच में कहीं भी रखा, आपको पोल और फोकस के बीच में मिल गया। तो इस प्रकार से ये फिगर बन जाते हैं। ये लास्ट के तीन फिगर ज़्यादा पूछे जाते हैं क्योंकि ये थोड़ा आउट ऑफ वे है, ठीक है, लेकिन आप खुद ही देखिए कितने आसान है। फिर से देख लीजिए, सीधा जाएंगे, फोकस से जाते हुए फोकस से मिला दिया, दूसरी वाली पोल से गई, इसको पीछे बढ़ा दिया, जब पीछे बढ़ाया तो दोनों जहाँ मिली वहाँ चित्र बना दिया, बस, ठीक है। तो आप एक दो बार प्रैक्टिस कीजिए, आराम से आ जाएगा। अब इसका यूज़ कहाँ पे किया जाता है? इसका यूज़ किया जाता है अवतल दर्पण का हेडलाइट में यूज़ किया था ना, आगे हेडलाइट में। बाकी जितनी भी जगह कार में दर्पण का यूज़ किया जाता है, जैसे कि रियर, रियर व्यू मिरर होता है ना, जो कार के ड्राइवर जहाँ बैठता है उसके साइड में जो मिरर लगे होते हैं, तो जो साइड में मिरर लगा होता है, एक बैक मिरर होता है जो सामने मतलब ड्राइवर के सामने लगा रहता है, जिसे वो पीछे की ओर देखता है, तो इसे पार्श्व मिरर कहते हैं। पार्श्व मिरर जो गाड़ियों में लगा रहता है वहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है, दोनों में, साइड वाले में भी और ऊपर यहाँ पे लगा रहता है, उन दोनों में इसका उपयोग किया जाता है। और, और कहाँ पे उपयोग करेंगे इसका, जहाँ भी हमें छोटी-छोटी चीज़ें चाहिए होंगी, जैसे हाँ, जैसे एक होता है एटीएम मशीन, है ना, तो एटीएम मशीन के साइड में, मैं एक और बताती हूँ आपको, एटीएम मशीन के साइड में लगा रहता है। कैसे होता है कि जो एटीएम मशीन रखी हुई है, जैसे किसी किसी में नहीं होता है पर आजकल लगाने लगे हैं, एटीएम मशीन रखी है उसके पास में आपका एक ऐसा वाला मिरर लगा देते हैं। तो ये क्या करता है, पीछे से अगर कोई आ रहा है, क्योंकि आपका मुंह एटीएम की तरफ है, दरवाज़ा पीछे की तरफ है, तो अगर कोई पीछे से आ रहा है तो आपको पहले से पता चल जाएगा और आप सिक्योरिटी कोड के थ्रू या फ़ोन के थ्रू अपनी हेल्प के लिए बुला सकते हैं। आपको पीछे से अंदाज़ लग जाएगा कि कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, तो उसके लिए बैक मिरर लगा होता है, ठीक है। अब वहाँ पे छोटा देखने की क्यों ज़रूरत होती है, क्योंकि भाई आदमी इतना बड़ा है, है ना, पाँच साढ़े पाँच छः फीट का आदमी है, और आप उसको छः फीट का मिरर वहाँ लगाओगे इतना बड़ा, क्योंकि नॉर्मली जब हम घरों में दर्पण देखते हैं, जो हमारा ड्रेसिंग टेबल होता है उसमें दर्पण काफ़ी बड़ा होता है, तब जाके हम अपना उसमें चेहरा देख पाते हैं, तो क्योंकि समतल दर्पण होता है, ठीक है। अब आपको एटीएम में भी इतना बड़ा दर्पण लगाएंगे क्या, तो वो क्या करते हैं, आप देखना उसमें आदमी छोटा ही दिखाई देता है, मतलब इतने बड़े दर्पण में आपको पूरा आदमी दिखाई दे जाता है, यानी कि आदमी है छः फीट का और दर्पण ऐसे लगाया हुआ है, उसमें आपको पूरे आदमी की प्रतिमा दिख जाती है, ठीक है। तो वो छोटा दिखा ना इस आदमी की तुलना में, इसलिए तो जहाँ पर एटीएम के पीछे वाले जो मिरर होते हैं वहाँ पर भी लगा होता है। कार का भी आप ऐसे ही देख सकते हो, भाई ट्रक इतना बड़ा, आप कार से जा रहे हो, ट्रक बहुत बड़ा है, अब पूरे ट्रक को देखने के लिए छोटा ही दर्पण तो लगा रहता है साइड में, उस छोटे से भी दर्पण में आपको पूरा कार दिख जाता है। तो ये होता है हमारा <clears throat> पार्श्व मिरर।
ठीक है। इसके अलावा जब आप टर्न लेते हैं, जैसे आप रोड पे यूं जा रहे हैं और यहाँ से आपको टर्न लेना है, अब इधर से भी कोई गाड़ी आ रही होगी और आप इधर से आ रहे हो तो आपको यहाँ पर टक्कर होने की संभावनाएं हैं, क्योंकि आपको उधर दिख तो नहीं रहा ना आदमी कि भाई इधर से भी कोई गाड़ी आ रही है नहीं आ रही है। तो इस कोने पे इस प्रकार से एक दर्पण लगा दिया जाता है, तो इस आदमी को इधर का और इस आदमी को इधर का व्यू इसके अंदर दिखाई दे जाता है। तो जहाँ बहुत शार्प मोड होते हैं वहाँ पर भी इस प्रकार के दर्पण का उपयोग किया जाता है, ठीक है। और अगर हम बात करें स्पून की, कल हमने बात की थी, अगर आप स्पून को ऐसे रख के देखते हैं तो ये आपका अवतल दर्पण होता है, और अगर इसको आप ऐसे देखते हैं तो वो आपका उत्तल दर्पण होता है। तभी आप देखेंगे कि आप इस तरह से चम्मच को देखते हैं तो उसमें आपको आपका चेहरा कभी नहीं दिखाई देता, या तो वो आपको उल्टा दिखाई देगा और या दिखाई नहीं देगा, और फिर अब जब आप ऐसे करके देखेंगे तो आपको अपना चेहरा दिखाई दे जाता है। तो ये होता है पार्श्व मिरर, एटीएम वगैरह में इसका उपयोग किया जाता है जहाँ पर वस्तुओं को छोटा देखना है, ठीक है। तो छोटा देखना है तो उत्तल, बड़ा देखना है तो अवतल। अच्छा, इसके बाद एक सूत्र और देख लेते हैं फटाफट से। इसका जो डेरिवेशन वगैरह है वो हम सारे डेरिवेशन एक अलग से वीडियो में डाल लेंगे, क्योंकि जिनको नहीं देखने हैं वो लोग स्किप कर सकते हैं। तो इसका एक सूत्र होता है दर्पण सूत्र, वो मैं आज लिखवा देती हूँ, और इसके न्यूमेरिकल्स हम पूरा एक वीडियो लेंगे जिसमें सारे न्यूमेरिकल एक साथ करेंगे। आप इतनी टेंशन ना लिया करें कि न्यूमेरिकल नहीं करवाए हैं, मैं न्यूमेरिकल करवाऊंगी, सारे करवाऊंगी, बहुत सारे करवाऊंगी। तो न्यूमेरिकल अभी देख लेंगे, अभी आ, सूत्र देख लेते हैं। सूत्र कैसे देखना है अपने को, देखिए इसमें क्या है, जैसे ये दर्पण है आपका, ठीक है, ये आपका दर्पण है, तो इसमें कुछ टर्म्स आएंगी, जैसे यू, यू मतलब होता है वस्तु कितनी दूर रखी हुई है आपकी। जैसे ये दर्पण है और दर्पण से वस्तु आपने कितनी दूर रखी हुई है, जैसे यहाँ आपने कोई वस्तु रखी हुई है तो ये जो दूरी कहलाती है वो यू कहलाती है, ठीक है। एक टर्म आती है वी, यानी ये तो हो जाती है वस्तु की दूरी। एक होता है वी, वी मतलब होता है बिंब की दूरी। अब बिंब हमारा कभी तो यहाँ बन रहा था, कभी यहाँ बन रहा था, कभी यहाँ बन रहा था, कभी पीछे पीछे भी चला गया था, लास्ट के जो तीन केसेस देखे थे उसमें उस तरफ भी चला गया था। तो बी होता है प्रतिबिंब की दूरी, ठीक है। इसके अलावा आपका आएगा एफ, एफ होती है फोकस दूरी। तो फोकस दूरी आप सबने मुझे बताया था, बहुत बढ़िया। फोकस दूरी मैंने पूछा था आपसे कि उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण, तो उत्तल दर्पण की धनात्मक होती है क्योंकि उस तरफ होता है, और अवतल दर्पण की ऋणात्मक होती है क्योंकि वो इस तरफ होता है। तो फिर आप वस्तु की दूरी भी आराम से बता सकते हैं कि धनात्मक होगी कि ऋणात्मक। क्या आपने एक बार भी अपनी वस्तु को उस तरफ रखा? नहीं, आप हमेशा इधर रखते रहे, या तो अनंत पर रखा तो भी इधर रखा, सी पर, एफ पर, सी और एफ के बीच में कुछ भी रखते थे। आप हमेशा वस्तु को किस तरफ रखते थे? इस तरफ में। और ये हमारा कौन सा पार्ट था? नकारात्मक, माइनस, ठीक है। फोकस आपने देखा, अगर आप अवतल लेंगे तो माइनस और उत्तल लेंगे तो धनात्मक, ठीक है। तो ये हो गया आपका ऋणात्मक और धनात्मक। अब बचा प्रतिबिंब, कि प्रतिबिंब में आपको क्या लेना है। प्रतिबिंब में आप खुद देख लीजिएगा, अगर इस तरफ में आता है यानी वास्तविक है, तो जब जब भी वास्तविक की बात आएगी या फिर अवतल दर्पण की बात आएगी तो तो आप क्या लेंगे, वैसे अवतल दर्पण में दो केस होते हैं इसलिए अवतल रहने दो। जब भी वास्तविक की बात आएगी तो ऋणात्मक होगा और आभासी की बात आएगी तो धनात्मक होगा, क्योंकि आभासी हमारे सारे बनते हैं उस तरफ तो धनात्मक होता है और बनते हैं इस तरफ वास्तविक तो इसलिए वो ऋणात्मक होता है। यानी वस्तु की दूरी को आपको हमेशा ऋणात्मक लेना है, प्रतिबिंब अगर वास्तविक है तो ऋणात्मक लेना है, आभासी है तो धनात्मक लेना है, फोकस दूरी अगर अवतल दर्पण की है तो माइनस लेना है और उत्तल दर्पण की है तो धनात्मक लेना है। ये सिर्फ दर्पण की बात हो रही है। तो जब इस तरीके से हम प्लस माइनस लेंगे अपने न्यूमेरिकल्स के अंदर तो सूत्र बन जाएगा one upon V plus one upon U is equal to one upon F, ठीक है। तो ये है हमारा सूत्र। मैं आपको क्विक सिर्फ आधे मिनट में एक क्वेश्चन करवा रही हूँ, बहुत आसान सा, आप मुझे फटाफट कर लें, इसके बाकी सारे न्यूमेरिकल हम किसी अन्य वीडियो में करेंगे। अगर मैं आपको बोलूँ कि दर्पण है हमारा अवतल, इसकी फोकस दूरी दे रखी है 25 सेंटीमीटर, ये मैं रैंडमली ले रही हूँ, देख लीजिएगा। यू मतलब वस्तु को आपने रखा है, आ, फोकस दूरी 25 नहीं लेते, 5 सेंटीमीटर ले लेते हैं। वस्तु को आपने 10 सेंटीमीटर पे रखा हुआ है, वी आपका 10 सेंटीमीटर पे, आ, वी आपको फाइंड आउट करना है, वी आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो आप कैसे करेंगे, चूंकि अवतल दर्पण है तो फोकस दूरी आप कैसे लोगे, ऋणात्मक। वस्तु की दूरी को आप हमेशा कैसे लेते हो, ऋणात्मक, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। आपसे क्या पूछा है, वी पूछा है, तो वन अपॉन वी की जगह वी रहने दे, यहाँ धन लगाएं, यू की जगह पे 10 सेंटीमीटर, लेकिन माइनस के, क्यों, क्योंकि हमने क्या बोला, ये अवतल दर्पण है और वस्तु की, अवतल हो या उत्तल, वस्तु को यू को हमेशा ऋणात्मक ही लेना होता है। हाँ, अवतल दर्पण होने की वजह से फोकस जरूर ऋणात्मक हो गया, यू तो हमेशा ही ऋणात्मक रहेगा। तो one upon B plus one upon minus दस is equal to one upon minus पाँच, ठीक है। वन अपॉन वी को यहीं रहने देते हैं, ये प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ये लिखा और ये वन अपॉन माइनस फाइव लिखा, ठीक है। इसके बाद मैं ऊपर कर रही हूँ, जरा गौर कीजिएगा। वन अपॉन वी लिखा, ये वाला माइनस पार्ट इधर जाएगा तो धन हो जाएगा, तो माइनस एक बटे पाँच तो पहले से लिखा हुआ है, ये वाला पार्ट आपका धन हो गया, ठीक है। आपने लेसे पे ले लिया एलसीएम जो कि 10 आया है, फाइव टू जा टेन, टू और टू को वन से मल्टीप्लाई किया तो टू आया माइनस का, ये वाला प्लस किया टेन वन जा टेन, ये आया, माइनस वन आ गया, माइनस दो में से एक गए तो बटे दस, तो ये आ गया आपका एक बटे वी। जब एक बटे we is equal to एक बटे दस है तो उल्टा कर देंगे तो बी बराबर माइनस दस हो जाएगा, क्योंकि इसको भी उल्टा कर दो और इसको भी उल्टा कर दो, सेंटीमीटर, क्योंकि यहाँ भी सेंटीमीटर था। तो आपका आंसर आया v is equal to minus दस। माइनस दस का मतलब ये हुआ है कि अवतल दर्पण ऐसा है तो माइनस मतलब यहाँ इस तरफ में, इस तरफ में कोई भी प्रतिबिंब होता है तो इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कि ये वास्तविक होगा, क्योंकि हमने देखा था कि जो वास्तविक v होता है वो माइनस में होता है, जो भी v वास्तविक होगा वो माइनस में होगा, ठीक है। तो ये हो जाता है दस सेंटीमीटर दूर इस तरफ में वास्तविक, ठीक है। तो इस प्रकार से न्यूमेरिकल होते हैं, समझ में आया तो ठीक, नहीं समझ में आया तो भी कोई बात नहीं, हम बहुत सारे न्यूमेरिकल करेंगे, आपको फिर से समझ में आ जाएगा। तो ये था हमारा वीडियो। बायोलॉजी का चैप्टर स्टार्ट इसलिए नहीं किया है क्योंकि पहले ये चैप्टर थोड़ा फिनिश कर लें, केमिस्ट्री का भी ख़त्म होने वाला है, शायद एक वीडियो और बचा है, वो जैसे ही ख़त्म हो जाएगा फिर हम बायोलॉजी का चैप्टर स्टार्ट कर लेंगे और साथ साथ में फिर इसका फिजिक्स का ख़त्म होते ही फिजिक्स का कंटिन्यू कर लेंगे। तो thank you so much videos देखने के लिए, कमेंट करते रहिए क्योंकि आप कमेंट करते हैं तो ही मुझे फीलिंग आता है कि मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ, वरना तो मैं मोबाइल को सामने रख के ही पढ़ा रही होती हूँ। तो आप मुझे कमेंट करते रहिए, बहुत सारा प्यार, थैंक यू सो मच।